Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, छोटी सी है, बट ctet से रिलेटेड एंड जितने लोग केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसीज का इंतजार कर रहे हैं या फिर आगे किसी भी एग्जाम में जो है आपको रिक्रूटमेंट एग्जाम जो होते हैं उसमें आपको अप्लाई करना है, तो ये वीडियो जरूर देखिएगा। सबसे पहले तो आपका ctet पास होना चाहिए, पेपर 1 एंड पेपर 2। चाहे आपने बीएड किया है, डीएलएड किया है, बीएड वाले तो चलो ठीक है पेपर 2 भरेंगे, बट डीएलएड वाले पेपर 1 एंड पेपर 2 दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और कोशिश करना कि आप जो क्राइटेरिया है 90 नंबर का, उससे ऊपर ही आपका नंबर हो। बट ये वीडियो इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि हमारा 90 नंबर है, हमारा 82 नंबर है, क्या हमें आगे के ctet की तैयारी करनी चाहिए या फिर वेट करना चाहिए या फिर हम सुपर टेट की तैयारी करें केंद्रीय विद्यालय की। सबसे पहले तो मैं आपको इतना बताना चाहूँगी कि अगर आपके नंबर किसी के 100 हैं या फिर 99 है तो आप मान के चल सकते हो कि 1 से 2 नंबर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि जो ctet की फाइनल आंसर की आती है ना, उसमें चेंजेस ज़रूर होते हैं। जो आपने अभी किसी भी कोचिंग से मिलाया होगा और फाइनल आंसर की, उसमें आपको 2 से 4 नंबर के चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो अगर आप बाउंड्री पे हैं तो हो सकता है कि आपका नंबर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, बट जितने इससे ऊपर हैं, जैसे मान लीजिए किसी का 4 नंबर ऊपर होगा, 10 नंबर है, 5 नंबर ऊपर है, तो आप ये मान के चल सकते हैं कि आपका पास है और आपको आने वाले दूसरे सीट, अ, ctet नहीं, दूसरे केंद्रीय विद्यालय, जैसे कि केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी सुनने में आ रही है कि मे बी ये लोग वेटिंग लिस्ट ना दें और सितंबर में वैकेंसीज निकालेंगे और दिसंबर में एग्जाम करा लेंगे। आप उसकी तैयारी कर सकते हो। एनसीईआरटी बुक्स को अच्छे से पढ़िए और जितने भी बीएड वाले हैं, अगर आपका सोशल साइंस है तो आपको जो मैंने नोट्स पहले दिया हुआ दिया हुआ है, या फिर डीएलएड वाले भी हैं, अगर आप 6 टू 8 में जाना चाहते हैं तो एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी ही होगी। तो आपके पास जो भी नोट्स होंगे हमारे पुराने वाले, आप उसी को अच्छे से दोबारा से पढ़िए अगर आप kvs, एनवीएस में या फिर 6 टू 8 में जाना चाहते हैं, बीएड डीएलएड दोनों। और यहीं पर ऐड करना चाहूँगी कि पेपर 1 से रिलेटेड भी सीडीपी वगैरह के नोट्स भी हम बना रहे हैं। और अगर मान लीजिए आपके नंबर जो है 90 से कम है, 82 से कम है, अब 82 से कम है तो आपको तो तैयारी करनी ही होगी, क्योंकि 82 होगा ना तो भी आप अपने ही स्टेट में भर पाओगे, दूसरे स्टेट में तो जा नहीं पाओगे। तो आपको 90 नंबर की प्रिपरेशन तो करनी ही होगी। तो आप अभी से स्टार्ट कर दीजिए जितने भी 82 वाले हैं, और जो बाउंड्री पे हैं वो 1 से 2 दिन का वेट कर लीजिए, आंसर की तो आ ही जाएगी। तो ctet दिसंबर की तैयारी कीजिए, नोट्स नहीं है तो नोट्स लेकर अभी से पढ़ो, अपनी गलतियों पे काम करो। हम लोग, अ, मेरे पास सोशल साइंस का आपको 6 टू 8 की कंप्लीट एनसीईआरटी नोट्स मिल जाएगी। बाकी पेपर 1 के नोट्स की भी मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है, वो भी बहुत जल्द आपको 1 से 2 हफ्ते में सारे कंप्लीट नोट्स इस बार मिलेंगे, सीडीपी, हिंदी, इंग्लिश। बट अभी के लिए आप अपना टाइम जो है वो सेव करके रखिए। अब ये मत सोचो कि यार अभी नहीं पढ़ेंगे बाद में पढ़ेंगे। सोशल साइंस तो वैसे भी आप जानते ही हो कि थोड़ा सा टफ पूछा गया था, इस बार भी काफ़ी ट्रिकी है, तो आप दिसंबर की तैयारी कर सकते हैं। देखिए, अ, जैसे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि हमारा आंसर की में, जैसे कुछ लोग एक कमेंट्स आते हैं कि आंसर की में हमारा जो है पिछली बार भी इतना ही नंबर था और इस बार भी इतना ही, मतलब बढ़ता नहीं है ना घटता है। ऐसा सबके साथ नहीं हो सकता है। कई बार क्या होता है कि जब हम किसी भी कोचिंग वाले से मैच करते हैं तो उसमें गलती, अ, उधर से भी कुछ गलती हो जाती है, कुछ हम अपने आंसर्स मैच करते हैं तो हमसे भी कुछ मिस्टेक हो जाता है। कई बार हमको जो है डाउट हो जाता है कि कौन सा आंसर हम लोगों ने लगाया है, इसमें भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और इतना तो आप मान के चल सकते हो कि जो भी ऑफिशियल आंसर की आएगी उसमें बदलाव ज़रूर होगा।
ठीक है। बहुत सारे ऐसे पिछली बार भी बहुत सारे मेरे पास, अ, स्टूडेंट्स के मैसेज आए थे कि उनका जो है कोचिंग से मिलाए थे तो 1 से 2 नंबर कम हो गया था, बट आंसर की आई तो उसमें वो पास हो गए। तो ये वेरी कर सकता है ना कि आपने कहाँ से मिलाया है, किस टीचर से मिलाया है, और 1 से 2 नंबर का तो आप मानकर चल ही सकते हो। तो अगर आप बाउंड्री पे हैं तो आप 2 से 3 दिन का वेट कीजिए और बाउंड्री से जितने भी नीचे वाले हैं अभी से आप अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो, कर दो CTET दिसंबर की। और जितने लोग पास हो चुके हैं तो आप केंद्रीय विद्यालय का पढ़िए, अ, N C R T अच्छे से पढ़ लो, 1 to 5 and 6 to 8 की, और सुपर टेट से हैं या फिर B P S C T R E से हैं तो आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। जी एस वाला पूरा पोर्शन आपको हमारे ही चैनल से कराया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम पे जुड़ जाना ताकि सारे अपडेट मिलते रहें, ठीक है। वैसे भी 20 से 25 जुलाई के बीच में आपका आंसर की आने वाला है और अगस्त के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट, तो ज़्यादा दिन इंतजार करना ही नहीं है। 15 दिन और बचे हैं इस मंथ में, उसके पहले आपको आंसर की मिलने वाली है एक हफ्ते के बाद, ठीक है। अ, हो सकता है कि आपको नेक्स्ट वीक में जो है आंसर की देखने को मिल जाए, और जैसे ही आपकी आंसर की आएगी इतना मान के चलो कि उसके बाद आपको अगस्त में आपका फाइनल रिजल्ट, और आंसर की में तो आपको पता ही चल चुका रहेगा कि आपके कितने नंबर हैं, उतने ही नंबर रिजल्ट में भी आते हैं, ठीक है। तो चलिए, ये छोटी सी एक इन्फॉर्मेटिव वीडियोस थी ताकि आप आगे आपको क्या करना है ये आप खुद डिसाइड करो। नंबर कम है तो दोबारा से CTET का पढ़ो, अच्छे खासे नंबर हैं तो आप केंद्रीय विद्यालय, N V S, B P S C T R E जिसमें भी अप्लाई करना चाहते हैं उसकी प्रिपरेशन करें, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं यूपी टेट की, ओके, और साथ में CTET की भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.